अस्सलाम वालेकुम everybody, my name is Umair Ansar and welcome back to complete digital marketing course. इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि फेसबुक बिजनेस पेज पर पोस्टिंग किस तरह करनी है, एक प्रोफेशनल पोस्ट किस तरह क्रिएट की जाती है, प्लस बेस्ट टाइम क्या होगा फेसबुक पर पोस्ट करने का और आप कितनी पोस्ट लगा सकते हैं डेली। फेसबुक बिजनेस मैनेजर के बारे में सीखेंगे, प्लस ये भी सीखेंगे कि आप बेस्ट टाइम के लिए अपनी पोस्ट को स्केड्यूल कैसे कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर।
फेसबुक पर प्रोफेशनली पोस्ट करने के लिए आप अपने पेज को ओपन करेंगे और स्विच कर लेंगे अपनी प्रोफाइल से अपने पेज में। ये मेरा ऑफिशियल फेसबुक पेज है। अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं, आप कुछ पूछना चाहते हैं मुझसे, तो आप यहाँ पर मुझे मैसेज करके मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। तो आप पोस्ट करने के लिए आप यहाँ से व्हाट्स ऑन योर माइंड पर क्लिक करेंगे, ये आपके पास क्रिएट पोस्ट की विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप अपना टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, फोटो ऐड कर सकते हैं, यहाँ से ये बटन्स ऐड कर सकते हैं। लेकिन जब भी आपने पोस्ट करनी है प्रोफेशनली तो आपने इस ऑप्शन को इस्तेमाल नहीं करना। यहाँ पर आपके पास एक मैसेज आ रहा है, schedule your post from planner in Meta business suite. Meta business suite क्या है, इसके बारे में हम एक डेडिकेटेड वीडियो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में बनाएंगे। फिलहाल के लिए मेटा बिजनेस सूट को यूज़ करके हम पोस्ट किस तरह करते हैं ये सीख लेते हैं। तो मैं मेटा बिजनेस सूट पे क्लिक करता हूँ तो ये हम मेटा बिजनेस सूट के पोस्ट प्लानर के अंदर आ चुके हैं। यहाँ से आप अपनी पोस्ट को क्रिएट कर सकते हैं और आने वाले टाइम के लिए प्लान करके रख सकते हैं। तो पोस्ट करने के लिए आप यहाँ से क्रिएट के बटन पे क्लिक करेंगे, ये आपके पास पोस्ट की सेटिंग आ जाएंगी। सबसे पहले फेसबुक आपसे पूछेगा कि आपने पोस्ट किस जगह पर करनी है, फेसबुक पर, Instagram पर, या अगर आपके कुछ ग्रुप्स भी हैं तो वो भी आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। आप चाहें तो अपने फेसबुक और Instagram पर एट सेम टाइम पोस्ट कर सकते हैं। मैं Instagram को भी चेक कर देता हूँ क्योंकि मैं फेसबुक और Instagram दोनों पर पोस्ट करना चाह रहा हूँ फ़िलहाल। यहाँ से आप अपनी पोस्ट का टेक्स्ट लिख सकते हैं, राइट अप ऐड कर सकते हैं अपनी पोस्ट पे जिस बारे में आपकी पोस्ट है। ये साथ आपको हैशटैग का बटन नज़र आ रहा है, यहाँ से आप टैग्स ऐड कर सकते हैं। कुछ टैग्स आपके पास रिसेंट जो यूज़ आपने किए हैं वो आ रहे होंगे, प्लस सेव कर सकते हैं आप अपने टैग्स को जिनको आप फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल करते हैं। यहाँ से आप अपनी फ़ोटो ऐड कर सकते हैं, वीडियो ऐड कर सकते हैं। फ़ोटो ऐड करने के लिए आप ऐड फ़ोटो के बटन पे क्लिक करेंगे और मैं यहाँ से फ़िलहाल ये तस्वीर को अपलोड करता हूँ। ये मेरी पिक्चर ऐड हो चुकी है। अब मैं इसके लिए यहाँ पर एक राइटअप ऐड कर देता हूँ जिसमें मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स, वेबसाइट एड्रेस और पोस्ट के बारे में जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो मैसेज होगा। नीचे यहाँ पर टैग्स भी होंगे जिस बारे में मेरी पोस्ट है, ऑब्वियसली उस बारे में ही। अब मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन आ रही है लोकेशन की। मैं लोकेशन ऐड कर सकता हूँ अगर मैं चाहूँ तो। फिर बिल्कुल इसके साथ यहाँ पर आपके पास आ रही है ऑप्शन कि आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपनी पोस्ट को फेसबुक के लिए और Instagram के लिए। यहाँ पर फेसबुक है और यहाँ पर Instagram। ये फेसबुक का टेक्स्ट मैंने ऐड कर दिया है। मैं चाहूँ तो Instagram का टेक्स्ट अपने मुताबिक चेंज भी कर सकता हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं चेंज नहीं करना चाहता। यहाँ पर आप नीचे आए ना तो ये एक बटन है जो फ़िलहाल डिसेबल है क्योंकि ये सिर्फ फेसबुक की न्यूज़ फीड की पोस्ट पर ही काम करता है। अगर मैं यहाँ से Instagram को हटा दूँ तो ये मेरा बटन एक्टिव हो जाएगा। अब ये बटन करता क्या है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये आपके पास एक ए बी टेस्ट चला देता है। ए बी टेस्ट क्या होता है कि आप एट सेम टाइम दो पोस्ट करते हैं एक ही चीज़ के बारे में। जैसे फ़िलहाल मैंने अगर यहाँ पे वेब डेवलपमेंट की एक पोस्ट लगाई है तो मैं यहाँ पर तस्वीर चेंज कर दूँगा, यहाँ पर उसका टेक्स्ट चेंज कर दूँगा, फिर फेसबुक मेरी ये दोनों पोस्ट 30 मिनट तक मेरी ऑडियंस को दिखाएगा। जो मेरी पोस्ट अच्छा परफॉर्म करेगी उसको एज फाइनल पोस्ट पब्लिश कर देगा। आप इन दोनों पोस्ट में टेक्स्ट अलग-अलग लिख सकते हैं, तस्वीर अलग-अलग लगा सकते हैं, लिंक ऐड कर सकते हैं दोनों पोस्ट के साथ, और यहाँ से आप नेक्स्ट करेंगे तो आपका ए बी टेस्ट लग जाएगा। अब यहाँ पर आपकी पोस्ट बिल्कुल रेडी है, आप चाहें तो इसे पब्लिश कर सकते हैं, अपनी ऑडियंस को दिखा सकते हैं। पब्लिश करने के लिए आप यहाँ से पब्लिश के बटन पर क्लिक करेंगे, लेकिन अगर आप देखें तो इसके साथ यहाँ पर एक बटन है एक्टिव टाइम्स। आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो फेसबुक आपको वो टाइम्स दिखा देगा जिस टाइम पे आपकी ऑडियंस सबसे ज़्यादा एक्टिव होती है। यहाँ पर मेरे पास टाइम्स आ रहे हैं कि टुडे 8 पी एम पे मेरी ऑडियंस मेरे पेज पे सबसे ज़्यादा एक्टिव होगी, तो मैं चाहूँ तो 8 पी एम के लिए अपनी पोस्ट को स्केड्यूल कर सकता हूँ। इसी तरह यहाँ पर कल का भी टाइम आ रहा है, मंडे का भी टाइम आ रहा है। यहाँ पर मैं टाइम को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी चेंज कर सकता हूँ और अगर मैं चाहूँ तो मैं फेसबुक के सजेशन को भी यूज़ कर सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ से आज 8 पी एम का ये टाइम सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से सेव के बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ से मेरे पास अब ऑप्शन आ गया स्केड्यूल पोस्ट। इस पे अगर मैं क्लिक करूँगा तो मेरी पोस्ट स्केड्यूल हो जाएगी आज रात 8 बजे के लिए। आज रात 8 बजे मेरी पोस्ट एक्टिव हो जाएगी। तो इस तरह आप अपने फेसबुक पेज पर प्रोफेशनली पोस्ट कर सकते हैं। अगर कोई चीज़ मिस हो गई हो या आपके माइंड में कोई और क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। मैं इंशाल्लाह कोशिश करता हूं कि मैं हर कमेंट का आंसर करूं। अगर वो सवाल कोई इस टाइप का हो जिसका मैं आंसर ना कर सकूं कमेंट सेक्शन में, तो मैं कोशिश करता हूं कि मैं उस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बना दूं। तो अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक लाजमी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप चैनल पर नए हैं तो, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हर वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।